आप देख रहे हैं ThePrint और हमारे साथ आज एक खास मेहमान है। हमारे साथ हैं naresh bansal जी, जो कि rajya sabha सांसद हैं बीजेपी से उत्तराखंड से। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है ThePrint में।
नमस्कार।
सर, आपने अभी rajya sabha में जिस बात की बहुत चर्चा भी हुई है, एक खास मांग रखी कि जो इंडिया नाम है कॉन्स्टिट्यूशन से, वो एक मानसिक गुलामी का प्रतीक है, तो उसको हटा देना चाहिए। इसके ये विचार आपको कहाँ से आया और इतने समय बाद क्यों?
नहीं, समय की बात नहीं है।
जी
मैं प्रारंभ से चूँकि राष्ट्रवादी विचारधारा का रहा हूँ और मेरा 50 साल से ऊपर का सामाजिक जीवन है उस क्षेत्र में काम करते हुए, तो देश की प्रगति के लिए जो आवश्यक है, मुझे सबसे ज़्यादा प्रेरणा मिली जब प्रधानमंत्री जी ने पिछले वर्ष लाल किले से ये कहा कि 5 प्रण हमको देश को विकसित राष्ट्र बनाने के लिए इन 25 वर्षों में लेकर चलना चाहिए।
जी जी
उन 5 प्रणों में से उनका दूसरा प्रण था कि देश को गुलामी मानसिकता से बाहर आना चाहिए, और ऐसा उन्होंने बहुत सारी चीज़ों में करके दिखाया है।
जी
जैसे हमारा बजट अंग्रेजों के काल से 28 फरवरी को शाम को 5 बजे आता था, मोदी जी के आने के बाद वो 1 फरवरी को 11 बजे आने लगा।
जी
हमारे राजपथ का नाम बदलकर कर्तव्य पथ हुआ। इंडिया गेट पर जॉर्ज पंचम की गुलामी का प्रतीक मूर्ति को हटा करके स्वतंत्रता आंदोलन में जान फूंकने वाले तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति वहां स्थापित हुई।
जी
दिल्ली के अंदर ही औरंगजेब रोड का नाम बदलकर डॉक्टर अब्दुल कलाम आज़ाद रोड हुआ।
जी
इलाहाबाद का नाम बदलकर प्रयागराज हुआ। देश में ऐसे कितने हमारे 5 जो स्टेट पहले थे, कलकत्ता का नाम कोलकाता हुआ, मद्रास का नाम चेन्नई हुआ, बेंगलोर का नाम बेंगलुरु हुआ, बॉम्बे का नाम मुंबई हुआ।
जी
तो जो देश की अस्मिता को प्रकट करने वाले और लोग जिसके साथ उत्साह के साथ खड़े होते हैं, ऐसे नाम होने चाहिए।
जी
इसको लेकर, और विश्व के अंदर कोई देश ऐसा नहीं है जिसके दो नाम हो। श्रीलंका का सिलोन और श्रीलंका था, उसने सिलोन हटा दिया, श्रीलंका हो गया।
जी
क्योंकि जो भी नाम होते हैं उनका कोई ट्रांसलेशन नहीं होता।
जी
किसी का नाम सूरज प्रकाश है तो हम सनलाइट नहीं कहते ट्रांसलेट करके, अंग्रेजी में भी सूरज प्रकाश कहते हैं। किसी भी भाषा में कहेंगे तो वही कहेंगे। भारत हमारा हजारों वर्ष से सनातन राष्ट्र है। इस राष्ट्र के उत्थान और पतन को भारत ने देखा है। भारत के नाम से हमको देश के लिए कुछ कर गुजरने की हर एक युवा के मन में इच्छा प्रकट होती है। भारत के साथ हमारा भविष्य जुड़ा है। जो विकसित राष्ट्र हम बनाना चाहते हैं, भारत बनाना चाहते हैं, इंडिया नहीं।
जी।
भारत माता की जय बोलते हैं हम, इंडिया माता की जय कोई बोलता है क्या?
भारत को अपने माँ माना है, माता माना है, इसलिए हम चाहते हैं कि ये हटना चाहिए और उसकी जगह भारत।
जी। सर, अभी जैसे अभी फिलहाल की घटनाओं की बात करें, अभी ये नूह में जो चल रहा है, सांप्रदायिक दंगे हो रहे हैं, आज vishva hindu parishad ने कहा है कि वो देशव्यापी प्रदर्शन करेंगे इसमें। आप भी RSS से भी बहुत समय से जुड़े रहे हैं, बहुत समय तक जुड़े रहे हैं, आप इस स्थिति को किस तरह से देखते हैं?
ये स्थिति भयावह स्थिति है। भारतवर्ष के अंदर यदि हमारे सनातन राष्ट्र होने के बाद हमारे देवी देवताओं की यात्राएं नहीं निकलेंगी, हमारे आस्था के केंद्रों पर हमले होंगे, तो ये तो फिर मुगलों के काल में जैसा होता था वैसे ही दोहराने का प्रयास हो रहा है। और देश के लिए भी एक चेतावनी है कि इसको समझें, कौन इसके षड्यंत्रकारी हैं, कौन ये षड्यंत्र कर रहे हैं, कौन उनको पालने वाले हैं, किन्होंने 70 साल तक उनको पाला है। आज सारा देश ये सवाल पूछता है।
ये भी कहा जा रहा है कि जो यात्रा थी उससे पहले कुछ भड़काऊ वीडियो और बयान दिए गए और इस हिंसा को जिससे वो हिंसा और भड़की, इस संबंध में आप?
अब ये सब जांच का विषय है।
जी जी
जांच में जो आएगा, कोई दोषी होगा तो उसको सजा मिलेगी, लेकिन कुल मिलाकर के ये आखिर हमारे बारे में इतनी चीजें बोली जाती हैं तो हम क्यों नहीं भड़कते कभी?
जी।
हम तो नहीं भड़कते।
हम एज इन
अगर किसी ने बोला उसको सजा मिलनी चाहिए, लेकिन ये कोई भड़काऊ भाषण के कारण अचानक हुआ हमला दिखाई देता है क्या?
जी।
जिस प्रकार की जिस तैयारी से मोर्चाबंदी करके हुआ है, 3 घंटे तक माताएं बहनें बच्चे फंसे रहे वहां पर, मोर्चा लेकर पहाड़ी से जिस प्रकार से गोलियां बरसाई गई, गाड़ियां तोड़ी गई, और फिर वहां का तो दंगा जो चला बाकी अन्य स्थानों पर कैसे फैल गया?
जी।
इसका मतलब काफी पहले से लोग तैयारी कर रहे थे दंगा करने वाले, ऐसा मेरा मानना है। बाकी तो जांच में जो आएगा आएगा।
और इस तरह के सांप्रदायिक दंगों में पिछले कुछ समय में, चाहे वो खारगोन हो मध्य प्रदेश हो, चाहे वो कोल्हापुर महाराष्ट्र में हो, और आपके खुद के गृह राज्य उत्तराखंड में भी पिछले कुछ समय में इस तरह के दंगों में वृद्धि हुई है, इसका कारण आप क्या समझते हैं?
नहीं, वृद्धि तो नहीं हुई है, क्योंकि ऐसे दंगे हमारी सरकारें आने के बाद, डबल इंजन की सरकारें आने के बाद बिल्कुल बंद हुए।
जी।
अब उसमें एक आध दंगा भी हो जाता है तो दिखाई देता है कि वृद्धि हुई है। इससे पहले की सरकारों में मैं तो देखता रहा हूँ, उत्तर प्रदेश में कोई महीना ऐसा नहीं होता था जब दंगा नहीं होता था, कर्फ्यू नहीं लगते थे। उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, सब जगह जब हमारी सरकारें नहीं थी। हमारी सरकारें आने के बाद इन दंगों पर नियंत्रण हुआ है, लेकिन अभी कुछ स्लीपर सेल है जो अपना काम कर रहे हैं और उनसे सख्ती से निपटा जाएगा।
जी, ठीक है। सर, uniform civil code पे चर्चा हो रही है काफ़ी, और आपके गृह राज्य में किस तरह से इसको लागू किया जाना चाहिए, उस पर आपका क्या कहना है?
लेकिन निश्चित रूप से One nation one tax, one nation one ration card,
hmm. जी।
तो वन नेशन वन लॉ क्यों नहीं होना चाहिए? अपने अपने धर्म से हम अपनी उपासना करें, उसके लिए कौन रोकता है?
हम्म।
लेकिन सिविल लॉज है, क्रिमिनल लॉज है, या तो फिर जो नहीं मानते उनको फिर अपने हिसाब से मानना चाहिए। अगर शरीयत का कानून मान, वो कहते हैं शरीयत है, इसको हम नहीं मानेंगे, हमारे उसमें हस्तक्षेप है, तो फिर शरीयत पे चोरी करने वाले के हाथ काटे जाने चाहिए ना।
हम्म।
शरीयत में तो ये भी लिखा है,
जी।
कोई किसी प्रकार का अपकृत्य करता है तो पत्थरों से मारा जाना चाहिए ना फिर उसको। शरीयत में ये भी लिखा है कि जो वो है वो उसको नहीं मानेंगे, उस पर शरीयत ना लागू हो, बाकी पे शरीयत या तो पूरी की तरह पूरी लागू हो, नहीं तो पूरा का पूरा देश का एक कानून बनना चाहिए। कोई अपराध है तो उस पर सबको समान सजा होनी चाहिए, कोई वायलेशन है तो समान उस पर एक्शन होना चाहिए। तलाक है, विवाह है, संपत्ति का बंटवारा है, इस पर एक कानून क्यों नहीं हो सकता? किसी को क्या दिक्कत है? ये कहीं उपासना पद्धति में हस्तक्षेप तो है नहीं।
जी।
तो देश की प्रगति के लिए 70 साल आजादी के हो गए, Uniform Civil Code आना चाहिए।
लेकिन इसमें जैसे एक जनजातीय समाज है और फिर सिख समाज में भी SGPC ने जैसे कहा कि कल्चरल लॉस का एक इस पे उनको कंसर्न है, तो इस तरह के रिजर्वेशन किस प्रकार से सरकार को एड्रेस करने चाहिए?
अब ये सरकार देखेगी उसको। अभी हमारे यहाँ जब यूसीसी लाने की बात हुई तो हमारे मुख्यमंत्री जी ने, हालांकि जनता का हमको जनादेश है, हमारे घोषणा पत्र में था, लेकिन हमारे मुख्यमंत्री जी ने फिर भी सुप्रीम कोर्ट के जज आदरणीय रंजना देसाई जी की अध्यक्षता में एक 5 सदस्यीय समिति बनाई, जिसमें रिटायर्ड चीफ सेक्रेटरी हैं, जिसमें यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर हैं, इस प्रकार के बुद्धिजीवी लोगों की एक समिति बनाई है।
जी। हम्म। जी। हम्म।
उसने लाखों लोगों से सुझाव लिए, अपनी वो रिपोर्ट तैयार कर रही है।
जी।
उसके बाद नेशनल लॉ कमीशन ने भी इसको टेकअप किया है। उसके पास तो मुझे लगता है 50 लाख से ज़्यादा सुझाव आए, अभी भी वो चल रहा है।
हम्म। जी।
तो ऐसा नहीं कि वो जल्दबाजी में करेंगे, हम चाहते हैं आए, लेकिन सब चीज़ों का अध्ययन करके कितनी चीज़ों से देश की एकता बनी रह सकती है, इसका ध्यान में रखते हुए यूसीसी लाया जाएगा।
हम्म। जी। उत्तराखंड में सर ये अभी पिछले समय में चर्चा चल रही थी कि जो वन भूमि पर जो धार्मिक अवैध जो धार्मिक स्ट्रक्चर्स हैं उनका एक सर्वेक्षण होगा, फिर वो उनके ऊपर कार्रवाई होगी। उस संबंध में इस पर आपका क्या अपना विचार है कि और क्या क्या एक्शन जो है वो लिया जाना चाहिए?
देखिए, हमारे यहाँ बहुत बड़ा काम इस पर हुआ है।
जी।
अतिक्रमण हटाने के उच्च न्यायालय के भी आदेश थे, और जब उसका सारा सर्वे किया गया तो बहुत सारी भूमि
हम्म।
हजारों हेक्टेयर भूमि अतिक्रमण की हुई है और विशेष रूप से इसमें भी अवैध मजारे चिन्हित की गई, लगभग 1000 अवैध मजारे, जिसमें बहुत सारी वन भूमि पर कब्जा, तो सैकड़ों हेक्टेयर भूमि इसमें खाली कराई है।
जी। हम्म। हम्म।
अभी तक 486 अवैध मजारों को हटाया गया है। और आपको आश्चर्य होगा, जब वो मजारें हटाई गई तो एक भी मजार के नीचे किसी भी प्रकार के अवशेष नहीं मिले। जबकि मजार अगर कोई बनती है, किसी की समाधि होती है, उसके अवशेष मिलने चाहिए।
हम्म। जी।
तो ये सीधा सीधा अतिक्रमण का मामला है और उसको उस अतिक्रमण हटाने में कहीं पर कोई पूजा स्थल हिंदू समाज के भी आए तो वो भी हटाए गए, कोई भेदभाव नहीं किया गया किसी तरह।
मतलब इसमें कोई धार्मिक इस तरह का भेदभाव? ठीक जी। सर, एक सांसद होने के नाते, और मैं ये कहना चाहूँगी कि विचारधारा और पार्टी एफिलिएशन से परे, आप ये जो संसद में बार बार जो व्यवधान होते हैं कार्रवाई में, और पिछले काफ़ी समय से, इससे पहला जो सत्र था उसमें भी काफ़ी हुआ, इस बार मानसून सत्र में भी, और ये सिर्फ एक तरह से ऑपोजिशन नहीं है, मतलब मुझे लगता है दोनों तरह से विपक्ष और पक्ष जो है दोनों एक तरह से इसमें भागीदार हैं। आप इसको किस तरह से देखते हैं?
देखिए, मैं तो जब से आया हूं, आप आश्चर्य करेंगे, मुझे ये लगता है क्योंकि जब मैं आया तो कोरोना था
जी। हम्म।
नवंबर 2020 में, तो एक साल कोरोना में चला गया, एक डेढ़ साल, और 2 साल 8 महीने मुझे हो गए।
जी। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
बाकी का समय भी मुझे लगता है कि ये कोरोना का विस्तारित स्वरूप है जो विपक्ष संसद नहीं चलने देता।
हम्म।
मेरे जैसे सांसद जिनको 2 साल 8 महीने हो गए, उनकी मेडन स्पीच नहीं हुई सदन के अंदर।
हम्म।
आप आश्चर्य करिए, अनेक महत्व के प्रश्नकाल नहीं हुए सांसदों ने लगाए।
जी। हम्म।
मेरे अनेक 0 आवर लगे, स्वीकृत हुए, 5 5 6 6, इसी पर 5 बार 6 बार स्वीकृत हुआ इंडिया that is Bharat वाले पर, लेकिन सदन नहीं चला, मैं उठा नहीं सका।
हम्म। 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 हम्म।
तो कितने लोग महत्व के लोगों की अगर इनको चिंता होती तो व्यवधान करना होता तो कम से कम 0 आवर ये सांसदों का होता है, क्वेश्चन our ये सांसदों का होता है, उसको चलने देना चाहिए।
हम्म। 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 जी।
सांसद विभिन्न प्रकार के अपने जहां से वो चुनकर आए हैं या जहां से नामित होकर आए हैं, वहां की समस्याओं को उठाते हैं, उसके बारे में स्पष्टीकरण लेते हैं।
हम्म। जी।
लेकिन विपक्ष तो कोई ना कोई बहाना ढूंढता है, विपक्ष चर्चा से भागता है। विपक्ष के पास चर्चा में बोलने के लिए कुछ है नहीं, उनको मालूम है जो बोलेंगे उसका प्रति सटीक उत्तर मिलेगा, तो वो चर्चा से भागते हैं, चर्चा से, और डिबेट नहीं करना चाहते, डिस्कशन नहीं करना चाहते, होहल्ला करना चाहते हैं।
हम्म। जी।
अभी इसी पर देखिए, मणिपुर पर जब चेयरमैन ने 176 में शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन अलाउड कर दिया, रूलिंग दे दी।
जी। हम्म।
रूलिंग से पहले आप अपनी डिमांड रखें, बहुत अच्छी बात है, लेकिन जब रूलिंग दे दी फिर व्यवधान का क्या मतलब है?
हम्म।
आज तो चेयरमैन की विपक्ष के द्वारा हमने देखा है किताब फेंकी जा रही है चेयरमैन की ओर, कागज फेंके जा रहे हैं, प्ले कार्ड्स लहराए जा रहे हैं, बेल में आकर के उधम मचाया जा रहा है।
हम्म। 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 जी।
तो लोकसभा, rajya sabha, खासतौर से rajya sabha एल्डर्स हाउस है, वहां पर तो एक उच्च स्तर की डिबेट होनी चाहिए,
हम्म। जी।
उच्च स्तर का वाद विवाद होना चाहिए।
हम्म।
लेकिन विपक्ष हो हल्ले में विश्वास रखता है, उनके पास कुछ कहने को है नहीं। और मोदी जी की जो अंतर्राष्ट्रीय लोकप्रियता है, देश के अंदर जो लोकप्रियता है, जो आशीर्वाद समर्थन उनको है, उसको विपक्ष पचा नहीं पा रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनको लगता है कि डिस्कशन होगा तो ये लोकप्रियता और बढ़ेगी, तो इसलिए वो हो हल्ला करके जो देश ने प्रगति की है 9 वर्षों में, उसकी तुलना जब 2014 तक करते हैं 2004 से, तो यूपीए की सरकार कहीं ठहरती नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसलिए वो इस सबसे भागते हैं। कई बार उनको कहा गया डिस्कशन करो, लेकिन नहीं करते।
और अभी विपक्ष का जो इंडिया का एक पूरा ग्रुप को नाम दिया गया है, इसमें आपको लगता है कि लोकसभा में कुछ इसका असर हो सकता है या किसी तरह से भाजपा को चुनौती किसी तरह की मिल सकती है?
देखिए, ये विपक्ष के अंदर भटकाव है, उसको इंडिया कहना गलत है।
जी। हम्म।
क्या आप बिखरा हुआ इंडिया चाहते हैं?
हम्म।
आप अगर इंडिया भी कहते हो, इंडिया यूनाइटेड,
हम्म।
उसके किसी अक्षर के बीच में कोई गैप नहीं है।
जी।
लेकिन इनका क्या है, I dot N dot D dot A I A,
hmm. hmm. Hmm.
confusion है बीच में डॉट, हर शब्द हर अक्षर के बाद डॉट है, तो ये कंफ्यूजन उनका क्रिएट कर बताता है।
जी।
इन्होंने जो जिस इंडिया को ये कहते हुए यूनाइटेड इंडिया को भी इन्होंने अपने शब्दों में बिखेर दिया है अपना इनाम रख के। इसलिए मैं तो सबसे अपील करता हूं कि जो है वही बोलना चाहिए, I dot N dot D dot I dot A, that is not India.
India नहीं बोले उससे। जी ठीक है, धन्यवाद सर, आपने समय निकाला हमसे बातचीत करने के लिए।
नमस्कार।
देखते रहिए ThePrint.